हरियाणा के अंदर बाबू बेटा चुनाव लड़ रहे थे और उन बाबू बेटों का अहंकार चुनाव लड़ रहा था। सबसे बड़ा जो अहंकार दिखाया और गलती की है और अपनी हाईकमान की भी नहीं मानी, वो ये की है कि आम आदमी पार्टी से गठबंधन का रास्ता नहीं चुना। हम तो ये भी सुनते हैं कि एग्जिट पोल के नतीजे आने के बाद, एग्जिट पोल के अनुमान आने के बाद हुड्डा साहब ने काफ़ी लोगों को शपथ ग्रहण के न्योंदे देने शुरू कर रखे थे। हो सकता है आपके पास भी इनविटेशन आया हो। आम आदमी पार्टी का जो मकसद है वो ये है कि भाई आम आदमी पार्टी मूलभूत सुविधाएं जनता तक पहुंचाने की एक जंग है।
दो चीज़ें मैं राजेंद्र सोरखी के बारे में और बताता हूँ इलेक्शन की जो रोचक हैं, मुझे इसलिए पता है क्योंकि मैं तमाम गाँव में घूमता था, जाता था। पहली तो ये कि जिस दिन वोटिंग थी उस दिन तीन टेबल्स हर बूथ के बाहर लगी होती थी, बीजेपी, कांग्रेस और तीसरी कर किसी की थी तो आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी राजेंद्र सोरखी की थी। हालांकि दो और पार्टियां भी चुनाव लड़ रही थी जिनका नाम लोग जानते थे, उसमें जेजेपी भी थी, आईएनएलडी बसपा का एक संयुक्त उम्मीदवार था। दोनों की टेबल मुझे नज़र नहीं आई और वो दोनों आपसे पीछे भी रह गए।
आज पूरा हरियाणा सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कह रहा है कि वह बाबू बेटिया ने सारा नाश कर दिया। ये कांग्रेस के नेता भी कह रहे हैं और बीजेपी वाले भी इससे खुश हो रहे हैं। और हम तो बकौल आम आदमी पार्टी जो है ना, अब मैं प्रवक्ता भी हूँ आम आदमी पार्टी का, प्रदेश का प्रवक्ता भी हूँ। कई सारी डिबेट में हम तो पहले भी बोलते थे कि भाई यो जो है ना भूपेंद्र हुड्डा जो है मोदी का गुड्डा है। और ये अब लोगों को लगने भी लग गया कि वह कहीं ना कहीं बीजेपी से ही साठगांठ करके और पूरे हरियाणा को जो एक बीजेपी को जो परिवर्तन की या बीजेपी को सत्ता से बेदखल करने की जो कांग्रेस से जो उम्मीद थी लोगों को, वो भूपेंद्र हुड्डा ने उसको जो है ना वो सिरे नहीं चढ़ने दिया।
पहली बार हो रहा है राजेंद्र जी, जब सरकार का गठन होता है, सरकार के जो नई सरकार के मुख्यमंत्री शपथ लेते हैं और हैं, तो शून्य से आ गया राजनीति में। कांग्रेस को समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहाँ से करेंगे नए सिरे से, क्योंकि अभी संगठन में फेरबदल भी होगा, ये तय है, क्योंकि उनके जो अध्यक्ष थे उदयभान वो खुद हार जाते हैं, उन पर भी तमाम तरह के आरोप लगते हैं कि वो डमी कितना काम कर रहे थे या जो भी चीज़ें थी, और पार्टी जो है कहाँ से कहाँ चलेगी ये आपके सामने भी है। आम आदमी पार्टी और ख़ास तौर पर मैं आपसे जानना चाहूँगा, अभी आपकी अब पॉलिसी क्या रहेगी, आपकी, आपका जो ब्लूप्रिंट है आपके काम का वो कैसा रहेगा, जनता के साथ में इंटरेक्शन कैसा रहेगा, क्योंकि एक लंबा वक्त अगले चुनाव का रहेगा, पाँच साल का, ये भी आप तय मान लीजिए, तो ये बड़ा लंबा वक्त होता है। जैसे मैंने बताया शुरू में ही, कई खिलाड़ी तो नतीजे आने के बाद से दिखाई नहीं दे रहे हैं, चले गए मैदान छोड़ के। नमस्कार, Ekmat Post में आपका बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं सर्वेश कुकरा। हमारे स्टूडियो में एक खास मेहमान है राजेंद्र सोरखी। चुनाव के बाद में ऐसे बहुत सारे प्रत्याशी हैं जो आजकल नजर आने बंद हो गए हैं, कहाँ चले गए वो जानते हैं, लेकिन राजेंद्र सोरखी चुनाव से पहले भी हांसी में डटे थे, चुनाव में तो थे ही हांसी में, और चुनाव बेशक वो हार गए लेकिन उपलब्धियां भी इनकी कई हैं, उन पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन बड़ी बात यह है कि चुनाव हारने के बाद भी हांसी विधानसभा क्षेत्र में डटे हुए हैं, लोगों के बीच में जाते हैं, लोगों से गुफ्तगू करते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं और बता तो ये भी रहे हैं लोग कि लोगों को पछतावा बहुत है कि एक शरीफ आदमी और एक काबिल आदमी को उन्होंने वोट उतने नहीं दिए जितनी उम्मीद थी। राजेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है। चुनाव बेशक हार गए, लेकिन कई उपलब्धियां आपके नाम रही हैं। बरवाला विधानसभा सीट पे पूर्व मंत्री प्रोफेसर छत्रपाल सिंह थे, उनका एक बड़ा कद था। चौधरी देवीलाल को हरा के वो एक बड़ा नाम जो है राजनीति में अपना लिखवा चुके हैं। वो या फिर आप, आप दो लोगों के वोट आए हैं जो करीब करीब से बराबर से हैं। उसके बाद हिसार में भी नहीं आए, जहाँ पर अरविंद केजरीवाल आए थे, संजय सातरोड़िया वहाँ पे आपके उम्मीदवार थे पार्टी के, लेकिन आपसे भी कम वोट वो लिए हैं। और भी काफ़ी जगहों की बात करें तो आपसे कम तर लोग जो है ना वोट हासिल कर पाए हैं। लेकिन आपसे भी उम्मीद ये थी कि भाई वोट आपके अच्छे खासे आ सकते हैं। पंचायतों ने इकट्ठे होकर आपको समर्थन दिया था। जिस गांव से आप आते हैं वहाँ पर भी ये माना जा रहा था कि गांव कम से कम एक तरफा हो जाएगा, उस गांव में एक पार्टी, नेशनल पार्टी जो है वो टिकट दे रही है, किसी को उम्मीदवार बना रही है, तो गांव के लोग कम से कम ये समझेंगे। लेकिन सारा इसके उलट हो गया।
देखिए सर्वेश जी, सबसे पहले तो आपको और आपके सारे दर्शकों को हाथ जोड़ के राम राम। और आपका प्रश्न बड़ा लंबा चौड़ा है, अमूमन आपके प्रश्न ऐसे ही होते हैं और होने चाहिए, बहुत अच्छी पत्रकारिता है। और जहाँ तक चुनाव का विषय है, बहुत पहले ही चुनाव जो है वो बाइपोलर हो चुका था। हरियाणा का चुनाव दो धड़ों में बंट चुका था और कांग्रेस को भी एहसास था और इसीलिए सब लोगों में ये चर्चा है आज जहाँ भी जाते हैं कि भाई जितने भी विश्लेषक हैं, और इस चुनाव में सिर्फ यही नहीं कह सकते हम लोग कि सारी सर्वे एजेंसी, जितने एग्जिट पोल थे और जितने भी जो अनुमान लगाने वाले जो राजनीतिक कार्यकर्ता, पॉलिटिकल पंडित, जितने भी लोग थे, सब के जो आंकड़े या सब के जो अनुमान हैं वो धराशायी कहीं ना कहीं इस चुनाव में हुए हैं। और जहाँ तक आप बात करोगे कि देखो, सबसे पहले आज जितने भी विश्लेषक जो आखिरी विश्लेषण करके इस चुनाव का उठते हैं तो वो यही होता है, चाहे जनता करे या कोई राजनीतिक विश्लेषक करे, कि कांग्रेस को आम आदमी पार्टी से गठबंधन करना चाहिए था। और ये आज चुनाव नतीजों से झलक भी रहा है।
ये सही कह रहे हो आप। जब इन फैक्टर्स की बात होती है, ऐसे फैक्टर्स क्या रहे, तो उसमें मल्टीपल फैक्टर्स रहे हैं। हालांकि उसमें एक बड़ा फैक्टर ये भी है, अगर कांग्रेस राजी हो जाती है, हरियाणा की जो कांग्रेस थी, जो कांग्रेस की लीडरशिप थी हरियाणा में, वो शायद एडामेंट रही कि भी नहीं। हालांकि राहुल गांधी ने तो ऑफर दिया था कि आम आदमी पार्टी से हमको करना चाहिए, वो शायद एडामेंट नहीं होती तो तस्वीर बदल सकती थी।
देखिए, बिल्कुल बदल सकती थी और जहाँ तक आप कहोगे और जहाँ तक जो दिखाई दे रहा है और जो सारा सब कुछ अब तो एक तरफा एक तरफा नज़र आ रहा है कि हरियाणा के अंदर कांग्रेस चुनाव लड़ी नहीं रही थी, हरियाणा के अंदर बाबू बेटा चुनाव लड़ रहे थे और उन बाबू बेटों का अहंकार चुनाव लड़ रहा था और आज जो है नतीजा सबके सामने है। आम आदमी पार्टी पूरी तरह अपने मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ती है और आपने पूरे चुनाव अभियान के दौरान देखा कि बिल्कुल टू द पॉइंट मुद्दों पे हमने बात रखी और यही मुद्दे जो है हम आगे लेके चलेंगे और जनता के हित के मुद्दे उठाते रहेंगे, उठाने का काम करेंगे और मुद्दों से इधर उधर हम बिल्कुल भी बात नहीं करते। और हमारा जो पहला जो मकसद है, आम आदमी पार्टी का जो मकसद है, वो ये है कि भाई आम आदमी पार्टी मूलभूत सुविधाएँ जनता तक पहुंचाने की एक जंग है।
अच्छा, दो चीज़ें मैं राजेंद्र सोरकी के बारे में और बताता हूँ इलेक्शन की जो रोचक हैं। मुझे इसलिए पता है क्योंकि मैं तमाम गाँव में घूमता था, जाता था। पहली तो ये कि जिस दिन वोटिंग थी उस दिन तीन टेबल्स हर बूथ के बाहर लगी होती थी, बीजेपी, कांग्रेस और तीसरी किसी की थी तो आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी राजेंद्र सोरकी की थी। हालांकि दो और पार्टियां भी चुनाव लड़ रही थी जिनका नाम लोग जानते थे, उसमें जेजेपी भी थी, आईएनएलडी बसपा का एक संयुक्त उम्मीदवार था। दोनों की टेबल मुझे नज़र नहीं आई और वो दोनों आपसे पीछे भी रह गए।
देखिए, ये जो है हमारा आम आदमी पार्टी का जो संगठन है और जो हमारे कार्यकर्ता हैं, ये उनकी मेहनत थी और उन्होंने आगे बढ़ के और सारे विरोध के बावजूद सब जगह उन्होंने टेबल लगाने का काम किया और आम आदमी पार्टी की उपस्थिति दर्ज कराने का काम किया। तो इसके लिए मैं हमारे सारे कार्यकर्ताओं को आपके चैनल के माध्यम से धन्यवाद करता हूं और बधाई देता हूं। और ये बिल्कुल हमें जो है ना अभी ये तय कर चुके हैं कि आम आदमी पार्टी अपने मुद्दों को लेके और लगातार निरंतर जनता के बीच रहेंगे और जनता से जुड़े मुद्दे उठाते रहेंगे। जैसे अभी आज भी अगर आप देखोगे, खाद की भारी किल्लत है कि भाई किसानों की फसल भी नहीं बिक रही है और उनको आगे बिजाई के लिए उनको खाद पानी भी नहीं मिल रहा है। तो ये दोहरी मार जो है किसानों के ऊपर सरकार ना करे और सरकार को अपना पूरा ध्यान जो है वो किसानों के लिए लगाना चाहिए और किसानों की ये जो मूलभूत सुविधा है, आज जो डीएपी खाद की जो किल्लत है उससे किसान बहुत ज़्यादा त्रस्त हैं। और मैं आपके चैनल के माध्यम से सरकार से आग्रह करता हूं कि इस मांग को तुरंत जो है वो ध्यान दे के और किसानों को बिल्कुल ज़रूरत के अनुसार खाद उपलब्ध करवाई जाए।
पहले इस सवाल में मैंने दो बातें और कही थी, हालांकि आपने ठीक कहा था कि सवाल लंबा हो गया तो कुछ चीज़ें रह जाती हैं। एक तो ये थी कि आपके गांव से जो सपोर्ट मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली। दूसरी बात ये कि आपके गांव में पंचायत होती है, दर्जनों गांव के जो प्रतिनिधि हैं वो शामिल होते हैं, आपको पगड़ी पहनाते हैं। और हमने सवाल उस दिन भी आपको किया था और बाद में भी किया था कि क्या ये पंचायतें सिरे चढ़ाएंगी, जो फरमान उन्होंने जारी किया, जो फैसला उन्होंने लिया, उसको सिरे चढ़ा पाएंगे। आपने कहा कि पंचायत का फैसला तो सर्वोपरि होता है, भगवान के, के जैसा दर्जा होता है पंचायत का, आपने उनको पूरा मान सम्मान दिया था, लेकिन वो पंचायतों की भी नहीं रही कहीं।
देखिए, पंचायतें भी बड़ा सोच समझ के फैसला करती हैं और पंचायतें आज भी भगवान का दर्जा रखती हैं और रखेंगी और रखना चाहिए, क्योंकि पंच परमेश्वर का दर्जा ऐसे ही किसी को नहीं मिलता। और जब परमेश्वर अगर कोई फैसला लेते हैं तो वो अपने सोच समझ के ही लेते हैं। और जिस प्रकार इलेक्शन जो दो धड़ों के बीच चुनाव था, उसमें जो है वो अपना जो उनको ठीक लगा वो उन्होंने फैसला किया। और मेरे गांव से भी
आज आप अब आप जाते हो कहीं पे, वो पंच परमेश्वर आपको मिलते हैं तो उनको थोड़ा रिग्रेट होता है भी हाँ हमने बात तो कुछ और कही थी लेकिन बाद में पलट गया था मामला।
देखिए, जो पंचायतें हैं और जो लोगों के अंदर रिग्रेट नहीं, अभी तो ऐसी हालत हो रखी है कि वह सारा काम बाबू बेटे ने डोब दिया। आज पूरा हरियाणा सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कह रहा है कि वह बाबू बेटिया ने सारा नाश कर दिया। ये कांग्रेस के नेता भी कह रहे हैं और बीजेपी वाले भी इससे खुश हो रहे हैं। और हम तो बकौल आम आदमी पार्टी जो है ना, अब मैं प्रवक्ता भी हूँ आम आदमी पार्टी का, प्रदेश का प्रवक्ता भी हूँ। कई सारी डिबेट में हम तो पहले भी बोलते थे कि भाई यो जो है ना BhupinderSHooda जो है मोदी का गुड्डा है। और ये अब लोगों को लगने भी लग गया कि वह कहीं ना कहीं बीजेपी से ही साठगांठ करके और पूरे हरियाणा को जो एक बीजेपी को जो परिवर्तन की या बीजेपी को सत्ता से बेदखल करने की जो कांग्रेस से जो उम्मीद थी लोगों को, वो BhupinderSHooda ने उसको जो है ना वो सिरे नहीं चढ़ने दिया। और उस लोगों को सबसे ज़्यादा जो आज तकलीफ़ है वो ये है कि सबसे बड़ा जो अहंकार दिखाया और गलती की है और अपनी हाईकमान की भी नहीं मानी, वो ये की है कि आम आदमी पार्टी से गठबंधन का रास्ता नहीं चुना।
ये जो अंडर करंट था, इस बात का तो अंदाजा शायद हुड्डा साहब को भी नहीं रहा होगा। अगर ये रहा होता अंदाजा कि भाई ये चीज़ें हो सकती हैं तो फिर वो कोई ना कोई अल्टरनेट पे विचार कर लेते, या कुछ और बातें लगती हैं आपको इसमें?
देखिए, अहंकार जब सिरे चढ़ के बोलता है तो वो आदमी के साथ ऐसे ही बनती है। हम तो ये भी सुनते हैं कि एग्जिट पोल के नतीजे आने के बाद, एग्जिट पोल के अनुमान आने के बाद हुड्डा साहब ने काफ़ी लोगों को शपथ ग्रहण के न्योंदे देने शुरू कर रखे थे। हो सकता है आपके पास भी इनविटेशन आया हो। तो ऐसा भी है कि भाई ये सारा मामला जो है वो उनकी समझ से परे था और उन्होंने जिस तरह का जो राजनीतिक वातावरण जो बनाया और जिस तरीके का अहंकार वो लेके चले, वो आज सबके सामने।
ऐसा पहली बार हो रहा है राजेंद्र जी, जब सरकार का गठन होता है, सरकार के जो नई सरकार के मुख्यमंत्री शपथ लेते हैं और हैं तो शून्य से आ गया राजनीति में। कांग्रेस को समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहाँ से करेंगे नए सिरे से, क्योंकि अभी संगठन में फेरबदल भी होगा, ये तय है, क्योंकि उनके जो अध्यक्ष थे उदयभान वो खुद हार जाते हैं, उन पर भी तमाम तरह के आरोप लगते हैं कि वो डमी कितना काम कर रहे थे या जो भी चीज़ें थी, और पार्टी जो है कहाँ से कहाँ चलेगी ये आपके सामने भी है। आम आदमी पार्टी और ख़ास तौर पर मैं आपसे जानना चाहूँगा, अभी आपकी अब पॉलिसी क्या रहेगी, आपकी, आपका जो ब्लूप्रिंट है आपके काम का वो कैसा रहेगा, जनता के साथ में इंटरेक्शन कैसा रहेगा, क्योंकि एक लंबा वक्त अगले चुनाव का रहेगा, पाँच साल का, ये भी आप तय मान लीजिए, तो ये बड़ा लंबा वक्त होता है। जैसे मैंने बताया शुरू में ही, कई खिलाड़ी तो नतीजे आने के बाद से दिखाई नहीं दे रहे हैं, चले गए मैदान छोड़ के, है ना, लेकिन आप नज़र आ रहे हैं, आप गांव में जा रहे हैं, ये अच्छी बात है। लेकिन अब कैसे कैसे, मतलब बहुत लंबा समय है, कैसे कैसे काम करेंगे?
देखिए, मैं आज भी अभी गंगनखेड़ी गांव से होके आ रहा हूँ और लोगों से मिलते हैं, लोगों की समस्याएं जानते हैं। सबसे बड़ी समस्या है खाद ना मिलने की और फसल जो है वो समय पे ना बिकने की है। और दूसरी जो आज आप देखोगे ना कि हम कह रहे हैं कि हम एक जो है ना राष्ट्रीय पार्टी हैं और जनता के मुद्दे, मूलभूत सुविधाओं की हमारा मेन मुख्य एजेंडा है और उसी को लेके चलते रहेंगे। और अभी आप एक चीज़ देखिए कि आज भी एक घंटा पहले हरियाणा में काफ़ी जो पदाधिकारियों की नियुक्ति आज आम आदमी पार्टी ने की है, जिसमें सारे नवनियुक्त पदाधिकारियों को मैं आपके चैनल के माध्यम से बधाई भी देता हूं। और एक तरफ कांग्रेस है कि वह अपना संगठन नहीं बना पा रही, और बीजेपी को भी उम्मीद नहीं थी, लोगों को भी नहीं थी, बीजेपी भी अपनी 20-25 सीटें ही जो है वो मान के चल रही थी। ठीक है, उनका सूत आ गई, उनको भी बहुत बहुत बधाई। लेकिन निवेदन है कि भाई वो जैसे अहंकार का जवाब हुड्डा साहब को मिला है, कांग्रेस को मिला है, और सबसे बड़ी चीज़ है अपनी हाई कमान की ना मानने का। तो बीजेपी से भी उम्मीद करते हैं कि वह बदले की भावना से काम ना करे और जनहित को प्राथमिकता दे, और जो उनके संकल्प हैं, जो 20 संकल्प उन्होंने जो अपने जनता के सामने रखे थे, उनमें अभी तक तो किसी भी संकल्प पे कोई काम हुआ नहीं है। आज तक तो कोई ले दे के एक हेल्थ के ऊपर हुआ था कि भाई ये एक अल्ट्रासाउंड की सुविधा जो है वो, लेकिन लिपापोती ना करे, अपने संकल्प को जुमले ना बनने दे और उन संकल्प को पूरा करने का काम करे।
शुक्रिया बात करने के लिए। राजेंद्र सोरकी थे, आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी रहे हैं, स्टेट के प्रवक्ता भी हैं पार्टी के। कांग्रेस का तो पता नहीं, लेकिन आम आदमी पार्टी ने कवायद अभी से शुरू कर दी है जनता के बीच में जाने की, जनता से मेल मिलाप करने की, और जनता से इनका राब्ता जो है आने वाले दिनों में भी आपको बड़ा चढ़कर मिलेगा।
लेकिन हार की वजह क्या रही है कांग्रेस की, ये आज भी सवाल लोगों के बीच है, डिबेट इस पे आज भी हो रही है। कांग्रेस कब इससे उभर पाएगी इस हार के सदमे से, ये देखना होगा, और आम आदमी पार्टी कितनी आगे जाती है ये भी देखना होगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो किसानी का एक मुद्दा है, किसानों से मुतल्लिक जो मुद्दा है खाद का, वो आम आदमी पार्टी और ख़ास तौर पर राजेंद्र सोरखी इन दिनों हांसी विधानसभा क्षेत्र में जोर शोर से उठा रहे हैं। किल्लत खाद की ज़बरदस्त है। इस वीडियो पे खुल के शेयर करें, कमेंट करें और आप देखते रहें Ekmat post.